दुप आज अंदोलन का उन्तीश्वा दिन है और लगातार हमारा अंदोलन यहां पे बरेली कालिज में चला है आज साम पांच वजे हम लोग यहां पे पैदल मार्च निकालेंगे बरेली कालिज के पूरवी गेट से रामपुर गाइडन होते हुए गांधी प्रतिमा पे समाप्त होगा और गांधी प्रतिमा पे साम पांच वजे एक बाद हम लोग जो मार्च निकालेंगे उसकी वहीं सम और लगातार हम अपने अंदोलण को कर रहें और यह मांग कर रहे हैं कि हमारी जायज मांगों को सुना जाए पांश तारीक ko हम लोग कैंट विदाय को एक ग्यापन सौंपेंगे और लगातार अपनी बात हम प्रसासन तक पहुचा रहे हैं और प्रसासन से ये कहना चाह रहे है कि बरेली कालेज को विश्विद्ध्याले बनाने के लिए और हमारे अस्ताई गर्मचारियों बिनिम्ति करने के लिए जल्द से जल्द अगर इस मंच से आवाज आती है डियम महोदय के पास तो मैं ये कहना चाहूँगा डियम महोदय प्रवन समिति के भी अद्यक्ष है जल्द से जल्द प्रस्ताव बना करके सासन को भिजवाएं अनिता की इस्तिती में बरेली कालेज महाविद्याले में हम अपने अंदोलन को और तेज करेंगे और तेज करने की गती में जो हमने कहा है कि हम दोहरा रहे हैं फिर महाविद्याले के इस कार्याले का लॉक भी हम बंद करने से पीछे नहीं है और हमने ये भी कहा है कि अगर अभी भी आपको सुनाई नहीं दे रहा है तो एक दिन की 15 फरवरी के बाद बरेली कालिज में स्ट्राइक भी रखेंगे सारे करमचारी एक दिन काम नहीं करेंगे असयोग श्ट्राइक रखेंगे और यह मांग करेंगे कि सरकार हमारी जायज मांगो को जल्द सुने और जल्द इस पर कारिवाई करें अनिता की स्थिती में अपने अंदोलन को और तेज जितना भी तेज हम कर सकते हैं उतना तेज कर जब तक मांगे नहीं मानी आएंगे हम तो लग यूही जारी गए